हालो फ्रेंग्स विल्काब बैक टो माई चानले अमरसे एडिटिंग तो पहले कुछ दिल पहले मैंने एक शोड वीडियो डाला था जो टेंड बेंग्राउंड के सामने फोट एडिटिंग करके छोड़ा था तो उस वीडियो में आप लोगों ने बहुत ज्यादा प्यार दे हमने अपना मॉडिल को या खुद का फोटो को कैसे खाड़ा करना है वो तरीगा वो सेम प्रोसेसिंग से वो ट्रेंड वाला वीडियो अभी हमने बनाये था तो आज यह देख लिजिए तो आप लोगों को पाता चल गया है ऐसे फोटो एडिटिंग कैसे किया जाता है तो चलिए मिलते आपने वीडियों में तो देखिए दोस्तों हमने पहले कैसा एरेया प्लान बाला एक बेग्राउंड ले लिए जो बेग्राउंड आप लोगों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दें दूंगा अब यह हमको क्या करना है चीज फोटो को जिस फोटो को एड़ करन यह बना जाना है चिए बालत जाने के बाद आपका चल ले में के तरीका आपने बहुत दिखाया हूँ पिछले वीडियो में अगर नहीं पाता है तो कॉमेंट कर देना मैं प्यंजी के लिए अलग वीडियो बना दूगा उसके बाद आपने हिसा साइस के इसाब से रखना कि जो प्लेन बेग्ग्राउंड है वह थोरा प्लेन पीछे है और क्या करने पर पहले नहें पूе नोसगा गुदने के बाद बांत को कुआने देको पर देखू करदेना शाइचा का अपनौन याप डाप अपनी सबसे हमनों करत 코로च करें के precisoा ऐसे बना ले बनना लिए बनाने के बाद बांत कुर इस सो हो इसमें जब भी टाच करेंगे यह वाला option में जब भी touch करेंगे तो इसको हम transfer mark करेंगे यह transfer option में जैसे ही करेंगे देखिए यह transfer हो रहा है तो इसको जूता के नीचे बिठाएंगे ऐसे करके इतना कर दिया करने के बाद इसको tick mark कर देना है यह वाला तिक मार्क से टिक मार्क करतें आप लोग सोचे कॉनसे shadow भी बनाएंगे टिक मार्क करने के बाद पहले जूम कर लेना करने के बाद फिर से टांस प्रमें जाना और उपर वाला जो मीडिल में transfer है इसमें टाच करने क बाद यह बला ओप्स्ण में जाना दोस्तों यह बला यह बला अउस्टू में जाते ही दिखिए वक्षा हो गया अभी इसको थोड़ा सा नीचे उपर एसे पह गरकि इसको ऐसे बिठाना है देखिए मैं कैसे बिठा रहा हूं ऐसे बिठा दिया बिठाने के बाद थोड़ा साल का शेड़ो हो गया आप इसको क्या करना है फिर सी इस ऑप्षिन में जाके टांसपर करके फिर बाक्षा बने लेना देखिए इसको बहुत आराम से करना ठीक है क्योंकि हमको रियल स्टिक देखना चाहिए तो देखिए हमने ऐसे शेड़ो बना रहूं कि पीछे का हिस्सा जो मिट्टी के साथ जूता लगा हुआ है और अगले वाला हिस्सा देखिए थोड़ा मिट्टी से उठा हुआ है तो इतना कर देना करने की बाद देखिए जो इतना मोटा हो गया शेड़ो इसको क्या करना है ब्राश टूल के मदद से कांट देना एरेस ब्राश से इसके लिए क्या करने को रहे हो वह ही इरेस ब्राश लेना है इसको उपासिटे 100 परसें रखके ब्राश का साइध आपने ह सबसे रखके इसको हलका हलका इरेस करना है इस सब में थोड़ा सा टाइम लगेगा लेकिन आप लोगों को जो फोटो बनेगा बहुत अच्छा बनेगा आप लोग इससे पहले एक मेरे शॉट वीडियो देखे था ट्रेन पे ग्राउंड चेंज आप लोगोंने बहुत अब लोगों को कि फ्लाइट बेग्राउंड का बड़ा वीडियो बनेके दिखा रहा हूं तो देखिए यह शेटो हो गया ऐसा लग रहा है कि हाँ इसी रोट पे ख़ड़ा है तो देखिए एक शेटो हो गया अभी दूसरा शेटो बने लिए जैसे यह पेर इसका शेटो ब ब्रास यह वाला लेलेए इसका औपसिटी हंडेर कर देने को जूम कर लो और यह फिर से यह बला उप्षेन करके यह बला ऑपच्वेक ने लोगे तो देखिए कि यह हो गया को आपके करतंगे इतना हो गया आभी हम जो इसका अपोसिती है शेटो का यह बाकी बाद में करेंगा आभी इतना कर दिया तो आभी फिलहाल लग रहा है कि हां मेरा जो मॉडल है मेरा जो फोटो है फ्लाइट का सामड़ी खाड़ा है बिल्कुल तो आभी क्या करने दिखिए अभी थोरा साई काम बचा है आभी और एक एमटी ले ले लेना लेने की बाद इसका जो ऑपसिटी है ब्राश का इसको आप 33% कर लेना साइस को आपने सबसे रख के इधर एक कर लेना खीच लेना वास थोरा बढ़ा करके एक बर खीच लेना हो गये अभी देखिए एक यह इदर शेड़ो आगे इसको हम टांसपर करेंगे करके लिख आएंगे मॉडल का नीचे इसको टिक मार्क करने के बाद देखि पीटाने के बाद देखिए मुर्यक्यचे बैठ गया बैठ ने की बाद अभी इसको हम टांस करेंगे इस शेड़ो को पर जैसी टांसरी आप्शन आजएगा ब्लैंडिंग मूड में जाके नॉन्माल है इसको हम कर देंगे माल्टीप्लाई ए हो गया माल्टीप्लाई इतना हो गया होने की बात देखिए आभी यह वाला जो माल्टिप्लाई किया है आभी उपर बाला शेटो इसको भी थोड़ा सा ज्यादा नहीं इतना परसेंटिस हो जाएगा 60% तो देखिए दोस्तों यह जो अपना मॉडेल है ऐसा लग रहे कि हां फ्लाइट का सामने जाएगा कि आमने वीडियो फैक बनाएं मतलब यह फोटो जो है फैक एडिटिंग मतलब जो बेग्राउंड चेंज एडिटिंग है तो यह हो गया आभी देखिए इसका और थोड़ा सा कालर ग्रेडिंग करना परेगा इसके लिए क्या करना परेगा इधर से से शेव करने क नहीं के लिए यह वाला ऊप्शुन में जाने की बाद यह सेव में जाके सेव कारें स्केच में टाज कर देंगे इसको फोटो है यह अपना गैलेरी में आगया आभी हम इसको क्या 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 करेंगे लाइत रूम एप्लिकेशन आप लिगेशन में जैसे शेयर हो जाएगा आनिक बाद आप लोगों को एक preset हम दे देंगे, यह वाला preset, यह preset इसको copy करके उधर paste कर देना है, इसको इधर से copy करना है, copy setting, इसमें हम करेंगे paste, paste करते हैं अपना फोटो कुछ ऐसा बनके तयार हो जाएगा, उमिदे कि आप लोगों को बहुत पसंद आया होगा, ऐसा photo editing चलिये, बाई